हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Verma24 Classes के अंदर। और जैसा कि आप टाइटल पर देख पा रहे हैं, आज हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं history से करने जा रहे हैं और जिसके अंदर हमारा विषय रहेगा कहाँ से, सिक्स्थ क्लास का chapter number second, from hunting hunting gathering to growing food. यहाँ from hunting gathering to growing food, यहाँ से हम डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस चैप्टर के बन सकते हैं, यानी बिल्कुल जिस्ट जो है वो हमने आप लोगों के लिए तैयार किया है। इस चैप्टर के अंदर से जितने भी छोटे क्वेश्चन बन सकते हैं और अभी तक जो एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं वो सभी हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपना फर्स्ट चैप्टर। जैसे कि हमने जाना है कि हर चैप्टर जो है एसएसटी का वो किसी कहानी के साथ शुरू होता है, किसी कहानी के साथ शुरू होता है, तो उसी कहानी के तहत हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, where was Tushar going. Tushar नाम का लड़का है, क्या कर रहा है वो, यात्रा कर रहा है। तो कहाँ जा रहा था Tushar? Tushar was going from Delhi to Chennai. कहाँ पर जा रहा था? दिल्ली से चेन्नई जा रहा था। इसी के साथ अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, या जैसे कि नाम अपना टाइटल है इस चैप्टर का, हु वाज हंटर गैदरर्स, यानी जो शिकारी संग्राहक हैं वो कौन होते हैं, कौन थे ये लोग। तो कौन थे ये लोग? ये थे the early man whose main task was to obtain food from hunting and collecting food from the forest, यानी जंगलों के अंदर रहते थे और वहाँ से अपने आजीविका के लिए भोजन इकट्ठा करना, शिकार करना, ये इनका प्रमुख कार्य होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये, ये क्वेश्चन जो है कई बार पूछा गया है। ये आपका जो क्वेश्चन है व्हाट वाज फैक्ट्री साइट, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपका। तो ये कौन सी जगह होती है? The places where hunter gatherers found good quality stone to make tools, यानी वो स्थान जहाँ पर हंटर गैदरर्स को अच्छी क्वालिटी का क्या मिलता था, पत्थर मिलता था, और उससे ये क्या बनाते थे, अपने औजार बनाते थे। क्योंकि इसी काल को क्या बोला जाता है, पैलेोलिथिक एज भी बोला जाता है। जो फर्दर हम डिवाइड करते हैं थ्री कैटेगरीज के अंदर, तीन कैटेगरी के अंदर हम इसको डिवाइड करते हैं, ये आपका मेसोलिथिक एज और नियोलिथिक एज। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखिए, what do you mean by inhabitation cum factory site, यानी जो हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट है, इनहेबिटेशन यानी जहाँ पर लोग औजार भी बनाते थे साथ ही साथ रहते भी थे। तो it was a place where hunter gatherers lived for a long time and found good quality Stone to make tools, यानी जहाँ पर अच्छी क्वालिटी का क्या मिलता था इनको, पत्थर मिलता था, तो उसी को क्या इस्तेमाल करते थे, वहीं पर ये लोग रहने भी लग जाते थे और उसी क्षेत्र में क्या करते थे अपना फेंकने, वो अपने जो औजार हैं, मनके वगैरह हैं, वो उनका बनाने का विकार ये शुरू कर देते थे ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the place in Madhya Pradesh where hunter gatherers lived. जहाँ पर मध्य प्रदेश के अंदर वो स्थान बताना है, यानी पैलेोलिथिक साइट का वो स्थान जहाँ पर हंटर गैदरर्स रहते थे, तो ये स्थान था आपका भीम बेटका, भीम बेटका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपका सी टेट के अंदर और एच टेट के अंदर पूछा जा चुका है, वेयर is Hosangi या what is Hosangi famous for. तो Hosangi is in modern day Karnataka. आज जो कर्नाटक है वहाँ पर ये पैलेोलिथिक साइट है, तो there a number of early palaeolithic sites were found. यहाँ पर क्या मिली है भैया, आपके जो प्राचीन काल का जो पुरापाषाण काल था उससे संबंधित कुछ क्षेत्र मिले हैं और उनसे संबंधित कुछ वस्तुएँ वहाँ से प्राप्त हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने देखिए, what were the stone tools making techniques, यानी जो पाषाण पत्थर बनाने की जो तकनीकें थी वो क्या थी। तो देखिए देयर वर टू टेक्निक्स, कितनी टेक्निक्स थी वहाँ पर, दो तकनीकें थी। कौन सी, स्टोन ऑन स्टोन मेथड, यानी पत्थर पर पत्थर मारकर पत्थर को तराशा जाता था। फिर था प्रेशर फ्लैकिंग मेथड, दूसरा क्या था, प्रेशर फ्लैकिंग, यानी प्रेशर फ्लैकिंग का मतलब होता है किनारों से उसको चट-चट करके तोड़ना। प्रेशर फ्लैकिंग, जैसे फ्लैकिंग के माध्यम से आजकल जैसे हम ये जो फोटो वगैरह बनाते हैं तो एक फ्लैक लगता है, उसी प्रकार की जो फ्लैशिंग, इसी प्रकार के फ्लैकिंग मेथड हुआ करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was Mehrgarh famous for. Mehrgarh किस लिए प्रसिद्ध आपका जो चर्चा में आया, तो मेहरगढ़ का देखिए यदि हम देखें तो आज से लगभग सात हज़ार साल पहले क्या हुआ था। मान लीजिए हम इस प्रकार से इंडिया का अगर जो मैप बनाएं इस प्रकार से, तो इधर ऊपर जा कर के इधर क्या आता है आपका किरथार हिल्स आती हैं, और उनके आसपास जो आज का पाकिस्तान है, पाकिस्तान के जो बोलन दर्रा है, बोलन दर्रा, बोलन पास जिसको बोलते हैं, वहाँ पर क्या है आज प्रेजेंट डे मेहरगढ़ स्थित है। और वहाँ पर क्या पाए थे, आज से लगभग सात हज़ार साल पहले कृषि के प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुए थे लोगों को। क्या प्राप्त हुए थे, कृषि के प्रथम साक्ष्य प्राप्त हुए थे मेहरगढ़ के अंदर। तो मेहरगढ़ किसके लिए जाना जाता है, एग्रीकल्चर साइट के लिए जाना जाता है मेहरगढ़।
ये कहाँ पर है? Present day Pakistan near Bolan Pass, Bolan दर्रा है वहाँ पर, वहाँ पर ये मिलता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, when did major changes in the environment come? पर्यावरण के अंदर ये मूलभूत परिवर्तन है वो कब आए थे? तो major changes in the environment around twelve thousand years कब आए थे भैया? लगभग बारह हजार वर्ष पूर्व। बारह हजार वर्ष पूर्व क्या हुआ था इसके अंदर? देखिए जो परिवर्तन हुए उनके अंदर प्रमुख तौर पे क्या हुआ कि जो घने मैदान थे, जंगल थे, वो जंगल धीरे धीरे वहाँ पर क्या आ गया, शुष्क मौसम होता चला गया, हॉट एंड ह्यूमिड क्षेत्र जो वहाँ पर चला चलता चला गया। उष्ण आर्द्र, तो उष्ण आर्द्र में क्या होता है, वहाँ पे बारिश कम होती है और वहाँ पर घास के मैदान, घास के क्या हो जाते हैं, मैदान बनने शुरू हो जाते हैं। तो the duration of the Palaeolithic period, ये क्या है कि duration of the Palaeolithic period क्या थी, यानी पैलियोलिथिक पीरियड का समय काल क्या था। तो जो पैलियोलिथिक पीरियड है या इसको हम पुरा पाषाण काल भी बोलें तो इसका समय था आपका बीस लाख से बारह हज़ार, बीस लाख से बारह हज़ार यानी two million years to twelve thousand years, बीस लाख से लेकर के आपका जो आपका बारह हज़ार तक का समय काल है, दौर है, वो आपका पुरा पाषाण काल के नाम से जाना जाता है। तो what was the result of change in the climate, जो परिवर्तन हुआ वायुमंडल के अंदर, जो परिवर्तन हुआ इससे क्या प्रभाव पड़ा? तो क्या हुआ यहाँ पे देखिए, people started growing food grains and rearing animals. यहाँ पे लोगों ने क्या करना शुरू कर दिया भाई, यहाँ पर लोगों ने फसलें उगाना शुरू कर दी। क्या हुआ देखिए कि ज़्यादा बारिश वाला मौसम था वो तब्दील हो गया किसके अंदर, यहाँ पर हल्की बारिशें होने लग गई और शुष्क मौसम हो गया, तो ऐसे में घास उगना शुरू हो गया। और ये घास जो होते हैं कहाँ कहाँ पे पाई जाती है, इनके लिए हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, जो कि एक ट्रिक के साथ हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि घास भी दो प्रकार के क्षेत्रों में पाई जाती है, एक टेम्परेट ग्रासलैंड्स होते हैं, एक ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स होते हैं। इनके बारे में हम कभी नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन आज हाँ आप के चैप्टर का जो है वो जिस्ट हम दे रहे हैं, तो उन्हीं से रिलेटेड हम क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट है, when did the process of domestication begin? Domestication यानी पशुओं को पालने का जो दौर है वो कब से शुरू हुआ? तो it was begin about twelve thousand years ago. क्योंकि जब देखिए मौसम में परिवर्तन हो रहे थे, आज से लगभग बारह हज़ार साल पहले जब घासों के मैदान जो अस्तित्व में आ गए थे, तो मनुष्य ने जो है जानवरों को, क्योंकि पहले मनुष्य क्या करता था, जंगलों में घूमता था, जानवरों का शिकार करता था, जंगल में जो मिल जाता था उसी को खा करके अपना पेट भरता था। तो बाद में मनुष्य ने क्या किया, डोमेस्टिकेशन को शुरू कर दिया लगभग बारह हज़ार साल पहले। क्योंकि जब घास के मैदान आए तो वहाँ पर लोगों, जानवरों के जो आदतें हैं, हैबिट है, उनको देख करके और उनका जो ब्रीडिंग टाइम है वो सब चीज़ देख करके मनुष्य ने इन जानवरों को धीरे धीरे पालना शुरू किया। तो which was the first animal to be tamed, अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, जब डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हो गया तो मानव ने सबसे पहले किसको डोमेस्टिकेट किया, किसको पालतू बनाया? तो मानव ने बनाया डॉग्स एंसेस्टर को। क्या था? डॉग्स एंसेस्टर, जो कुत्ते के क्या थे, पूर्वज थे, उनको मानव ने क्या बनाया था सबसे पहले, पालतू बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where do we see all, where do we see wall paintings by hunter gatherers. जो हंटर गैदरर्स अपने, मान लीजिए चित्रकारी के भी हमें प्रमाण मिले हैं, तो ये कहाँ पर मिलते थे? तो ये बनाते थे, they made wall paintings in the caves where they lived, और they found in Bhimbetka and Koldihwa. Bhimbetka कहाँ पर आपका? प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश के अंदर। और कोल्डिवा आपका कहाँ पर है? ये कोल्डिवा आपका उत्तर प्रदेश के में भी, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना, देखिए what were the earliest plants to be, ये है एनिमल्स, हाँ, सो, हाँ प्लांट्स, प्लांट्स एनिमल्स के बारे में क्या जाना हमने, डॉग था तो प्लांट्स, देखिए प्लांट्स को भी मानव ने जैसे खेती करना शुरू किया तो कौन से प्लांट मानव ने उगाए होंगे? तो हमने देखा था कि जो मेहरगढ़ था उसके आसपास हमें क्या साक्ष्य मिले हैं, वहाँ पर हमें साक्ष्य मिले हैं बार्ले, जिसको कि क्या बोला जाता था प्राचीन समय में, यव। क्या बोला जाता था? यव बोला जाता था। तो they were wheat and barley, गेहूँ और जौ के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। और फिर एक जगह पर हमें जो कालीबंगा है राजस्थान का, वहाँ पर हमें क्या प्राप्त हुआ है, जले हुए, जले हुए जो चावल हैं उसके भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए when people begin to growing plants, तो मानव ने प्लांट्स उगाने कब शुरू किए? तो कब शुरू किए थे? They started living for a long time at one place, और when people begin to growing plants they started living in one place. तो यही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाई जब मानव एक जगह पे रहने लग गया तो ये ग्रोइंग कैसे स्टार्ट हुई? तो मानव ने क्या रहना शुरू किया, जब मानव ने एक स्थान पे रह करके क्या करना शुरू किया, खेती करना शुरू किया, तो मानव का इसी के साथ एक और क्रिया शुरू हो जाती है, सेटल्ड लाइफ, यानी व्यवस्थित जीने का क्रम भी मानव का यहीं से शुरू होता है। क्योंकि पेड़ पौधों को जिनको लगा दिया था, जिन पौधों को उन्होंने लगाया, उन पौधों की रक्षा करने के लिए, उनको पानी देने के लिए, जंगली जानवरों से उनको प्रोटेक्ट करने के लिए भी आवश्यकता होती है जब तक वो फल नहीं दे देता है। तो इस प्रकार से मानव ने एक तरह से सेटल्ड लाइफ भी अपना शुरू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what sort of houses did people in Burzahom build. Burzahom के अंदर लोग किस प्रकार के घर बनाते थे? तो they built pit houses. Burzahom में कैसे घरों की आकृति प्राप्त हुई हमें? Pit houses which were dug into the ground. कहाँ पर बनते थे ये? ये भूमि को खोद करके बनाए जाते थे। ये बुर्जहोम कहाँ है अपना? प्रेजेंट डे कश्मीर के अंदर। What sort of houses were found in Mehrgarh. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन अभी तक तीन बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो उसके कैसे हाउस मिलते थे? Square and rectangular, rectangular houses were found in Mehrgarh. कैसे घर मिले हैं भैया?
वर्गाकार और आयताकार घर मेहरगढ़ के अंदर प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, which animal did the people of Mehrgarh reared. Mehrgarh के लोगों ने कौन से जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया? देखिए सबसे पहले किनको, किसको बनाया? तो डॉग्स एंसेस्टर। लेकिन अपने जो भोजन की पूर्ति थी या दूध की पूर्ति, उस सब के लिए किस, किसको बनाया इन्होंने? इन्होंने बनाया शिप। ये क्या आपकी शिप है और ये आपकी गोट। शिप एंड गोट को इन्होंने क्या बनाया? सबसे पहले पालतू बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, what is tribe? Tribe क्या है? तो farmer and herders, farmer and herders lived in groups which were known as tribes. यानी जो हर्डर लोग थे, जो पशुपालक लोग थे, जो किसान लोग थे, वो समूह बना करके रहते थे और इस समूह को ही क्या बोला था? ट्राइब बोला जाता था। तो ट्राइब के अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन भी होते थे। इन रूल रेगुलेशन को कौन फॉर्म करता था, कौन फॉर इनको इम्प्लीमेंट करवाता था? तो ट्राइब का जो भी ओल्डेस्ट पर्सन होता था वो रूल एंड रेगुलेशन को फॉर्म करता था और वही इनको बाकी जो लोग होते थे उनसे इनको फॉलो करवाता था, यानी इनका संचालन करवाता था, उनके ऊपर इम्प्लीमेंट करता था, लागू करता था। और ट्राइब का जो भी व्यक्ति कानूनों को तोड़ता था उसको मुखिया के द्वारा सजा भी दी जाती थी, यानी वयोवृद्ध कहते हैं या ओल्डेस्ट पर्सन कहें, वो इस कबीले का क्या होता था? मुखिया होता था। तो यहाँ पर देखिए मैच कीजिए, मैच से भी मैंने आपके लिए एक क्वेश्चन तैयार किया है। मैच देखिए कि कौन सी साइट किस क्षेत्र में पाई जाती है, कौन सी साइट कौन से क्षेत्र में पाई जाती है, उसके बारे में देखिए। ये देखिए भीमबेटका की बात करें तो भीमबेटका अपनी कहाँ पे पाई जाती है? भीमबेटका पाई जाती है आपकी मध्य प्रदेश से, यानी एक, दो और तीन। एक का मैच इधर हम करें ए, बी और सी, तो एक का मैच किससे होगा? बी का मैच एक के साथ हो जाएगा भीमबेटका। हुशांगी दो का मैच आपका ए से हो जाएगा और तीन का मैच आपका ऑलरेडी है कुरनूल। कुरनूल की किसमें है? आंध्र प्रदेश में है, यानी भीमबेटका मध्य प्रदेश में है, हुशंगी आपकी कर्नाटक के अंदर पाई गई है, कुरनूल आपकी आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what were the tools of farmers and herders called. यानी जो किसान लोग और जो पशुपालक लोग अपने औजार बनाते थे उन औजारों को, यानी एक तरह से ये पूछ रहा है कि जो छोटे आकार के औजार थे वो कब बनने शुरू हुए थे? तो ये हुए थे आपके नियोलिथिक पीरियड के अंदर, इसलिए इनको नियोलिथिक टूल्स भी कहा जाता है। क्योंकि इस दौरान क्या हो गया था, जब किसान क्या करने लगे थे, खेती करने लग गए थे, तो इनको फसलों को काटने के लिए छोटे औजारों की आवश्यकता होती थी, टूल्स की आवश्यकता होती थी, तो इन्होंने छोटे-छोटे औजार बनाने शुरू किए। ठीक है, तो इन ऐसे टूलों को क्या बोला जाता है? Neolithic tools. Where does an early people painted their paintings. जो अर्ली पीपल थे, ये अर्ली पीपल अपनी पेंटिंग्स कहाँ पे तैयार करते थे? तो ये कहाँ पे तैयार करते थे? They painted their paintings on cave walls. कहाँ पे तैयार करते थे? गुफाओं की दीवारों पर।
In Houshangi tools were made of which stone. Houshangi के अंदर जो औजार बनाए जाते थे, यानी साइट फैक्ट्री थी, वहाँ पर किस पत्थर को लेकर के औजार बनाए जाते थे, तो उस पत्थर का नाम था आपका लाइमस्टोन। कौन सा पत्थर था? लाइमस्टोन। नेक्स्ट देखते हैं, for what purposes did hunter gatherers use the stone tools. किस किस प्रयोग के लिए हंटर गैदरर्स अपने औजारों का प्रयोग करते थे? तो देखिए, they use stone for various purposes, to cut meat and bone, यानी जो जिन जानवरों का शिकार करते थे उसके मांस को काटने के लिए, उसके हड्डियों को काटने के लिए। To scrape bark from trees, जो पेड़ होते थे पेड़ों की छाल छीलने के लिए, क्योंकि आदि मानव क्या रहता था, जंगलों में रहता था। पहले इंसान नंगा घूमता था, लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे उसने पशुओं को पालना शुरू किया तो एनिमल की स्किन, जिसको कि हाइड बोला जाता है, उस हाइड को उतारने के लिए, उस उतारने के लिए जो पेड़ होते हैं उसकी छाल जो बार्क होता है उसको उतार करके अपने शरीर पर लपेटने के लिए, सर्दी से बचने के लिए। और टू चोप, ये क्या है यहाँ पे चोप है, to chop fruit and root, जो फल होते थे, जो पेड़ों की जड़ होती थी, उनको चोप करने के लिए, उनके टुकड़े टुकड़े करने के लिए भी औजारों का इस्तेमाल करते थे ये। टू मेक स्पीयर्स, उन औजारों से क्या बनाते थे, भाले बनाते थे, एरोज बनाते थे फॉर हंटिंग, शिकार करने के लिए। To chop wood for the purpose of firewood, लकड़ी का टुकड़े करने के लिए, किस उद्देश्य के लिए, आग जलाने के लिए। और लास्ट बट the not least, जो कि महत्वपूर्ण है, to make huts and tools, यानी अपनी झोपड़ियों को बनाने के लिए भी ये पत्थरों का इस्तेमाल करते थे, औजार बनाने के लिए भी पत्थरों का इस्तेमाल करते थे। तो ये थी अपनी चैप्टर नंबर टू से महत्वपूर्ण वीडियो। इसके अंदर हमने आपके लिए क्या डाला है, पूरे चैप्टर का जिस्ट डाल दिया है, जो अब तक क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इसके अंदर हैं। और उम्मीद करते हैं कि आने वाले जो अपने पेपर्स होंगे, एग्जाम्स होंगे, उनके अंदर भी यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, क्योंकि जो सी टेट होता है, एच टेट होता है, के वी एस का एग्ज़ाम होता है, या सी ई टी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, इन सभी में एनसीआरटी को बेस बना करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारे द्वारा ये किया गया प्रयास पसंद आएगा, और आपको ये पसंद आता है तो आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और जो भी साथी अपने चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको समय पर हमारे द्वारा डाली गई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन उपलब्ध होता रहे। और इसी के साथ अपना इस चैप्टर का जो ये सीरीज है ये यहीं पर समाप्त होती है। नेक्स्ट चैप्टर के नेक्स्ट जो वीडियो रहेगी वो हमारी ग्रासलैंड से रहेगी, जो हम एक ट्रिक के साथ करेंगे। तो तब तक के लिए enjoy your life, thank you, have a nice day.